पिलिभीत में धाना बेल संजाज शेत्रू के घंच्रामपुर गाव के रहने वाले अश्योक कुमार पुत्र जंडुलाल ने आरोप लगा है कि वो छे मई को बिहार मजदूरी करने किया था दबंगो ने घर में घुजकर जानलेवा हमला किया और मारकल खायल कर दिया छे मई को बिहार मजदूरी पर गया था उसके घर में उसकी मा सुखरानी पिता जंडुलाल भाई विश्योक कुमार विवेक कुमार वपिड़ित की पतनी पूनम देवी और भाई की पतनी मीरा देवी घर पर ही थी तब ही प्रार्थी का एक भाई विकास अपनी ससुराल ग्र नाम रायपूर जिला पिलिभीत गया हुआ था उस समय प्रार्थी की मौसी का नाबलक बेटा अंकुष ने बच्छडे को उसके घर में घुसा दिया जिससे उसके घर का पंखा सहित कई चीजे तूट गई आरूप है कि जब मामले के शिकायत करने उसका भाई विशोक अपनी मौसी के घर गया तभी उसकी मौसी के लड़की मौनेंद्र वीरपाल अवधेश अनिल कुमार और अनिल के बड़े लड़की मौनेंद्र ने दारू के नशे में प्रार्थी के घर में घुसकर पिड़ित के भाई अशोक कुमार को ठाकर पटक दिया अनिल के भाई ओमविड उसके बाई के पैर की उंगली तलवार मारकर काट दी है आरोप है कि जब उसकी मा सुखरानी बचानी आई तो उनके सिर की ओपर तलवार से हमला कर घाल कर दिया घटना की सुखना गाव की युवक ने डायल 112 और एंबुलेंज को दी है जिससे सभी घालो को CHC बिल संटा लाए किया है पेली भीट से बीरोचीफ मुहम्मद जैनूल की रिपोर्ट अनिल कुमार के पुत्तर मुलिंदे कुमार अफदेश बीरपाल ओम बीद नन्यलाल कि अपने धाने में रिकोर्ट आपके दर्फ हो गई है इस नियुक्त नाइब को सुनिये नाइरो योगी पास भी सिकाइट करी महिला संगेट वाले जिल्ली भी बात करी पर यह बीमार इंगे घर में नब्सक्राइब जाँ मैं अपका सपरानी बता सुशानी क्या हुआ वा आपके साथ ब्च्डा सीगोड़् कर के बच्चा होंनने के लिए बच्च्षिगे अपकाने को cybersecurity नक सब बसस्के है कि अनिरले मारो अनिर长 मुनिंदर मुनिन्दर अप्देश अड़िक अद्रव पत्र भीर पाल नन्म चेटराम गल दियत अवम बीचेत्राम बालीन पॉसके आचे लोग ने मारो हमें किस इस मारा है? बहलीं अंगलीं कातव मेर मारो मौकर खफड़ी इंगलीं काठी देई पाइयर मारो उंगलीं लग हो गई हमारे बंका मारो हमने लोग है तीन लोग है करी कुछ सुनी नहीं गई अब कहां कारवाई करिए कारवाई कर थाने हम रिपोर्ट दे हो नहीं सुनी कुछ अब लोगी जी सेवा करी शिकायत करी तो उनको सुनवाई नहीं अब जा चाहती है मुंजी गली गली घूमत इनकी पकड़ हुई जाए जी पकरे जाए निका चालान उलान होई ऐसे जे मरी है मैं फेर यवती मारी है डरीं उसके गरीब आदिमी है